ये है question number 11 mains conventional series का, और इस क्वेश्चन में दिया है कि हमें LACEY'S THEORY से डिज़ाइन करना है कैनाल को, और उसके अंदर डेटा दिया हुआ है, डिस्चार्ज की वैल्यू दी हुई है और एफ की वैल्यू दी हुई है, सिल्ट फैक्टर की वैल्यू दी हुई है। तो सबसे पहले समझो डिज़ाइन करना है का मतलब क्या है। डिज़ाइन मतलब कि हमें कैनाल को डिज़ाइन करना है तो हमें क्या-क्या पता होना चाहिए। तो डिज़ाइन करने के लिए हमें कैनाल के लिए क्या पता चल होना चाहिए कि इसकी विड्थ कितनी होगी, उसके अंदर जो पानी का लेवल होगा वो कितना होगा। क्या ये पता करना होगा? नहीं, इसको हम पहले से एज्यूम कर लेते हैं कि ये 0.5 रेशो 1 होता है, मतलब अगर इधर से हम एक गए तो ऊपर हमें दो जाना होगा। मतलब अगर जैसे ये 45 डिग्री है, ठीक है, तो जो कैनाल होते हैं कैनाल थोड़े ऐसे सीधे खड़े हुए से होते हैं, तो ऐसा आप याद भी रखेंगे कि 0.51 है, ना कि 0.51, ऐसे उल्टा नहीं होगा ये। इसको ऐसे ही समझना कि ये थोड़ा सीधा खड़ा हुआ सा है, ये 0.51 इधर गए तो 1 ऊपर जाएगा। आगे चलते हैं, और तीसरा हमें पता चलाना लगाना पड़ेगा बी है वाई है, तीसरा हमें पता करना पड़ेगा जैसे मान लो ये कैनाल है तो एक स्लोप पे भी होगा ये कैनाल, तो ये जो स्लोप की वैल्यू है एस, इसकी वैल्यू क्या है। तो लेसी ने इसके सभी के फॉर्मूले दिए हुए हैं, डायरेक्ट फॉर्मूले में वैल्यू डालनी है, आंसर आ जाएगा। तो फॉर्मूला हम यूज़ करने वाले हैं V is equal to Q F square upon एक सौ चालीस की पावर वन बाई सिक्स और P is equal to four point seven five root Q. ये आपको याद करने पड़ेंगे, लेसी ने ये फॉर्मूले दिए थे ताकि हम कैनाल की डायमेंशंस निकाल सकें। तो कैनाल की डायमेंशन निकालने के लिए हमें बी चाहिए और वाई, हमें ये एट लास्ट में फाइंड करना है और एस हमें निकालना है। तो देखो वी हमें निकल जाएगा क्योंकि क्यू दे रखी है वैल्यू, एफ दे रखी है, तो V is equal to Q की वैल्यू हमें दे रखी है thirty into one square upon एक सौ चालीस की पावर वन बाई सिक्स, तो ये हमारे पास आ जाएगा zero point seven seven four metre per second. Unit साथ में लिख के चलेंगे ताकि नंबर काटने के जो चांस होते हैं वो कम हो जाए। हमने जो v की वैल्यू निकाली इसके पीछे विज़न क्या था? इसके पीछे विज़न ये था कि q हमें पता है, v हमने निकाल लिया, तो q is equal to A V, तो यहाँ से हम एरिया निकाल सकते हैं q अपॉन we करके। तो q की वैल्यू हमें दे रखी है, v की वैल्यू हमने निकाल दी, तो हमें एक तरह से एरिया पता चल गया। तो इस ट्रेपेजॉइड का हमें एक तो एरिया पता चल गया, तो हमें b और y में एक रिलेशन मतलब आ गया। एक रिलेशन और चाहिए हमें, तो हम यहाँ से p की, p का फॉर्मूला हमारे पास है, तो p is equal to four point seven root Q, तो p is equal to four point seven five root thirty, यहाँ से p की वैल्यू आएगी twenty six point zero one seven metre. तो हमारे पास p की वैल्यू आ गई, हमारे पास a की वैल्यू आ गई। तो p की, p की वैल्यू भी, p को जब हम सॉल्व करेंगे तो b और y की फॉर्म में आएगा। तो एक बार देखते हैं इसको, a की भी वैल्यू आ जाएगी q अपॉन we करके thirty upon zero point seven seven four, thirty eight point seven five nine metre square. तो हमारे पास अगर जो ट्रेपेजॉइड है इसके अंदर ये है ज़ीरो पॉइंट फाइव और ये है वन, मतलब ज़ीरो पॉइंट फाइव इधर जाने पे वन ऊपर जा रहा है। तो अब इसको समझो, ये है बी और ये हाइट है वाई।
ऐसे समझो इसको। देखो ये वन ऊपर जा रहा है, वन नीचे जा रहा है, या फिर वन ऊपर जा रहा है तो जीरो पॉइंट फाइव साइड में जा रहा है। तो अगर ये वाई ऊपर जाएगा तो जीरो पॉइंट फाइव वाई इधर जाएगा, सिंपल है, कॉमन सेंस। ऐसे ही वाई ऊपर जा रहा है तो जीरो पॉइंट फाइव वाई इधर जाएगा। तो अगर हम इसका एरिया निकालने की कोशिश करेंगे तो इसका एरिया क्या आएगा, तो एरिया आएगा इसका ये वाला रेक्टेंगल बी इंटू वाई, ये रेक्टेंगल बी वाई प्लस ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल, तो दो इंटू एक इस ट्रायंगल का एरिया होगा हाफ इंटू हाइट कितनी है y into zero point five y, ये हमारे पास आ जाएगा B Y plus zero point five y square. Similarly जब हम पेरीमीटर निकालेंगे तो पेरीमीटर क्या होगा, जहाँ पे पानी टच हो रहा है यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे, तो इस टोटल लेंथ की वैल्यू निकालेंगे हम। तो देखो ये हो गई बी प्लस ये वाली लेंथ कितनी हुई, देखो ये है वाई, ये है जीरो पॉइंट फाइव वाई और ये है नाइन्टी डिग्री, तो ये, ये वाली लेंथ हुई कितनी, under root zero point five square y square plus y square, तो मतलब y under root zero point five square plus one square. तो ये हो जाएगी हमारे पास, एक तो लेंथ हुई ये और एक लेंथ हुई ये, तो इसको टू से मल्टीप्लाई कर देंगे तो two y, two into this y into zero point five square plus one square, ये हमारे पास आ जाएगा b plus two y under root one point two five. तो हमारे पास पेरीमीटर आ गया और हमारे पास एरिया आ गया। एरिया हमारे पास आया b y plus zero point five y square. Perimeter की वैल्यू पुट कर दो और एरिया की वैल्यू पुट कर दो। एरिया हमारे पास है thirty eight point seven five nine और पेरीमीटर है twenty six point zero one seven. अब यहाँ समझो हमारे पास एक बी और वाई दो वेरिएबल हैं और दो ही इक्वेशन है, क्या ये सॉल्व हो सकते हैं? बिल्कुल। कैसे सॉल्व करेंगे? देखो यहाँ पे बी वाई है और यहाँ पे सिर्फ वाई है और यहाँ पे वाई स्क्वायर है, यहाँ पे सिर्फ वाई है, तो ऊपर नीचे वाई से मल्टीप्लाई कर दो आप इसको, ठीक है, वाई से मल्टीप्लाई करो तो ये हो गया बी वाई बी वाई और यहाँ पे हो जाएगा वाई इंटू वाई स्क्वायर, ठीक है, यहाँ वाई इंटू वाई तो वाई स्क्वायर हो जाएगा। तो दोनों को इक्वेशन को माइनस कर देंगे जब हम, तो बी वाई से बी वाई कैंसिल हो जाएगा, इससे माइनस होगा तो two y square under root one point two five minus zero point five y square बराबर twenty six point zero one seven y minus thirty eight point seven five nine. तो थोड़ा कॉमन करते हैं, इसको कॉमन लेते हैं, y square is equal to y square into two under root one point two five minus zero point five, y वाली टर्म इधर लेंगे minus twenty six point zero one seven y और इसको भी इधर लेंगे plus thirty eight point seven five nine बराबर ज़ीरो। इसको क्वाड्रेटिक फॉर्म में लिख लेते हैं, तो इससे हमारे पास ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो जाएगी। तो इससे y की वैल्यू निकालेंगे, कैसे निकालेंगे कैलकुलेटर में देखते हैं। तो यहाँ पे क्या करेंगे, हम मोड का बटन दबाएंगे, एक दो तीन, इक्वेशन पे वन, वन पे क्लिक करेंगे। अब ये अननोन नहीं, इधर की साइड जाएंगे तो डिग्री, डिग्री की टर्म है ये, और यहाँ पे टू पे क्लिक करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा यहाँ पे। अब ए बी सी की वैल्यू डालेंगे, ए है ये, बी है ये और सी है ये, तो ए की वैल्यू यहाँ पे आएगी one point seven three six, one point seven three six, ठीक है, इक्वल टू का बटन दबाएंगे। बी की वैल्यू है twenty six point zero one seven, वो भी माइनस का, तो माइनस का twenty six point zero one seven और सी की टर्म जो सी है वो है thirty eight point seven five nine, C है thirty eight point seven five nine. तो इससे हमारे पास वैल्यू आ रही है वाई की थर्टीन पॉइंट थ्री ज़ीरो नाइन और दूसरी वैल्यू आ रही है one point six seven seven five. तो इन दोनों वैल्यू में से थर्टीन मीटर वाली को कैंसिल कर देंगे, इसको हम एज्यूम कर लेंगे, सपोज कर लेंगे, क्योंकि ये एक मिनी डैम बन जाएगा, इतना थर्टी मीटर बहुत ज़्यादा डेप्थ हो जाएगा, प्लस वाई की वैल्यू जब उसमें डालेंगे एरिया वाली उसमें तो बी भी बहुत ज़्यादा बड़ा आएगा, तो कैनाल कुछ ज़्यादा ही बड़ा हो जाएगा, इतना जनरली नहीं होता, तो इसलिए हम इसको अडॉप्ट कर लेंगे। तो यहाँ से हमारे पास वाई की वैल्यू आ गई। अब इसको वैल्यू को पुट करेंगे किसके अंदर, किसी के अंदर भी, इसके अंदर पुट कर देंगे तो हमारे पास बी की वैल्यू आ जाएगी। तो यहाँ पे डालेंगे B into one point six seven seven five plus zero point five one point six seven seven five का whole square is equal to thirty eight point seven five nine. तो यहाँ से बी की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास, यहाँ पे हमारे पास वैल्यू आ जाएगी बाईस पॉइंट छब्बीस मीटर। तो सब चीज़ें पता चल गई इसके अंदर, बस क्यू की वैल्यू बची है, वो सॉरी एस की value, S is equal to F की power five by three upon तैंतीस सौ चालीस क्यू की पावर वन बाई सिक्स। तो वैल्यू पुट करेंगे, एफ की वैल्यू है वन, तो वन की power five by three upon तैंतीस सौ चालीस थर्टी की पावर वन बाई सिक्स। तो इसकी वैल्यू आएगी one upon five eight eight seven point five three. वैसे आप इतना कर दोगे तो पूरे नंबर मिल जाएंगे, लेकिन आर भी निकाल देना। आर क्या होता है, five by two V square upon F. तो वी की वैल्यू पुट कर देना, एफ की वैल्यू पुट कर देना, या फिर ये भी नहीं करना है तो R is equal to A upon P से भी निकाल देना, तो हाइड्रोलिक रेडियस भी निकाल देना। सो इतना करने पे आपको आराम से पंद्रह या बीस नंबर का जितने का भी आता है क्वेश्चन आराम से मिल जाएंगे आपको। और ये मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है SSC JE का। So that's all for this video, thank you.